Pakistan को FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने में बड़ी कामयाबी मिली है और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इससे Pakistan को क्या फ़ायदा होगा, वो कौन कौन से फ़वाइद हैं जिनसे Pakistan के मुआशी हालात बेहतर हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को फॉलो कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। आपको बताएं, financial action task force की ग्रे लिस्ट से निकलने के बाद Pakistan को बेशुमार मुआशी फ़वाइद का इम्कान है। Pakistan का नाम ग्रे लिस्ट से निकलने से जहां Pakistan मुमकिन मुआशी पाबंदियों के ख़तरात से बच गया है, वहीं बैनुल अक़वामी सतह पर Pakistan की साख भी बेहतर होगी। ग्रे लिस्ट से निकलने से बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में इजाफे समेत मुल्की मईशत पर मुस्बत असरात मुरत्तब होंगे और बैनुल अक़वामी तिजारत में आसानी होगी। FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के बाद अब Pakistan के लिए दरामदात और बरामदात की नई राहें खुलने के साथ साथ तरसीलात ज़र में इजाफा मुतवक्के है। Pakistan आलमी मार्केट में आसानी से बॉन्ड जारी करने के साथ साथ मुख्तलिफ ममालिक और आलमी मालियाती इदारों से बिला रुकावट कर्ज़ हासिल कर सकेगा। Pakistan ने मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग के ख़तरात पर मौसर तरीके से काबू पाकर आलमी मालियाती फ़ंड के कर्ज़ प्रोग्राम को अहम शराइत भी पूरी कर दी है। ग्रे लिस्ट से निकलने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि Pakistan FATF और दीगर आलमी रेगुलेटर की सख्त निगरानी से निकल गया है। Pakistan आलमी मालियाती इदारों से माली रवाबित बिला खौफ व ख़तर जारी रखेगा। तमाम बैनुल अक़वामी बैंक और माली इदारे Pakistan में अपना काम जारी रखेंगे। इसके अलावा बैनुल अक़वामी सरमायाकारों और बैंकों को Pakistan में सरमाया।